ACL इंजरी के बाद फिजिकल टेस्ट कब दे सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, कितने महीनों बाद दे सकते हैं? दोस्तों, फिजिकल टेस्ट आता है आर्मी में, पुलिस में और बहुत सारे अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम में। इसके अंदर बहुत एग्रेसिव एक्सरसाइजेज करनी पड़ती है, जिसके अंदर रनिंग, लॉन्ग जंप, बर्पीज और कई तरह की एक्सरसाइजेज होती है, बहुत ही इंटेंसिव एक्सरसाइजेज होती है। तो अगर आपको ACL इंजरी है, आपकी एमआरआई में ACL इंजरी आई है, तो क्या आप फिजिकल टेस्ट दे सकते हैं? क्या कोई इलाज है जिसके करने से आप जल्दी फिजिकल टेस्ट दे सकते हैं और कितने महीनों के बाद दे सकते हैं? तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि कौन किस ग्रेड की इंजरी है आपके ACL. अगर आपके ACL में ग्रेड वन टीयर है, पार्शियल टीयर है, लो ग्रेड पार्शियल टीयर है, ACL इडीमा या स्ट्रेन है, इस कंडीशन में ऑपरेशन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। जब ऐसा कोई पेशेंट मेरे पास आता है तो हम उसे platelet rich plasma PRP injection offer करते हैं। पीआरपी आप ही के ब्लड से बनती है दोस्तों, उसमें आप ही के ब्लड के प्लेटलेट्स ग्रोथ फैक्टर होते हैं। आपके ब्लड को निकाल के सेंट्रीफ्यूज करते हैं स्पेशल वायल के अंदर और उससे जो पीआरपी बनता है वो उस नी में इंजेक्ट करते हैं। इससे आपका जो ligament टीयर है वो बिना सर्जरी के ठीक हो जाता है। जनरली जितने भी पेशेंट मैं पीआरपी करता हूँ, मैक्सिमम जो कंप्लीट रिजल्ट उसमें 45 डेज़ के अंदर आ जाता है। सो 45 डेज़ इस टाइम में लगते हैं हीलिंग के अंदर और आपको एक भी दिन का रेस्ट नहीं करना पड़ता। जिस दिन से इंजेक्शन लग रहे हैं उस दिन से आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी है और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक महीने से डेढ़ महीने के बीच में आपकी चोट बिल्कुल हील हो जाएगी और आप किसी भी तरह का फिजिकल दे सकते हैं। पर अगर आपके एमआरआई में हाई ग्रेड टीयर लिखा हुआ है या ग्रेड थ्री टीयर लिखा हुआ है, ग्रेड टू टीयर लिखा हुआ है, हाई ग्रेड पार्शियल लिखा हुआ है, कंप्लीट लिखा हुआ है, नियर कंप्लीट लिखा हुआ है, इस कंडीशन में अगर आप फिजिकल देंगे बिना किसी अच्छे ट्रीटमेंट के तो आपके नी में और ज़्यादा सीवियर डैमेज हो सकता है, नी ट्विस्ट हो सकता है, दोबारा meniscus फट सकते हैं, दूसरे ligament टूट सकते हैं और इतने बड़े टीयर के बाद वैसे भी लॉन्ग जंप और करना बहुत मुश्किल होता है, नहीं कर पाते हैं सर, तो फिजिकल में पास होना ही बहुत मुश्किल हो जाता है। इस कंडीशन में एक ही तरीका है कि हम उसकी सर्जरी करें। दूरबीन की सर्जरी होती है, कोई बहुत बड़ा चीरा नहीं लगता, सब कुछ छोटे छोटे छेद से आता है, उसके निशान भी गायब हो जाते हैं कुछ महीनों के बाद। अगर आपकी surgery fibre tape internal brace method से करी गई है ACL, तो तीन महीने में आप बैक टू रनिंग जा सकते हो, फिजिकल टेस्ट दे सकते हैं तीन महीने के बाद। वहीं कन्वेंशनल सर्जरी के अंदर फिजिकल टेस्ट देने में सिक्स टू नाइन मंथ्स लग जाते हैं। तो अगर आप फिजिकल देना चाहते हैं और आपके एमआरआई में लो ग्रेड टीयर है तो दोस्तों उसको आप ठीक कराइए, पीआरपी से बिल्कुल ठीक हो सकता है। कई बार अगर हम लो ग्रेड टीयर में इलाज ना लें और फिजिकल टेस्ट के लिए जाएं, बहुत एग्रेसिव एक्सरसाइजेस करें, तो वो low grade tear high grade में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो बहुत ज़रूरी है कि अपने लो ग्रेड टीयर को ignore नहीं करना चाहिए, उसका अच्छा इलाज लेना चाहिए ताकि वो बिल्कुल ठीक हो जाए और वो हाई ग्रेड में नहीं बदले और आपको कभी ऑपरेशन की ज़रूरत ना। अगर आपको हाई ग्रेड टीयर है तो तीन महीने में आप बैक टू स्पोर्ट्स जा सकते हो। तो इस तरह के कोई भी टीयर अगर आपके हमारे में लिखे हुए हैं, ACL tear, PCL tear, meniscus, LCL, MCL, तो आप हमें अपनी हमारी व्हाट्सएप कीजिए और मैं उसको स्टडी करके बताऊंगा कि सबसे बेस्ट तरीका क्या रहेगा आपके लिए ठीक होने के लिए, क्या सर्जरी से आपको बचाया जा सकता है और अगर सर्जरी भी करनी पड़ी तो कैसे हम आपको जल्दी से जल्दी फिजिकल और स्पोर्ट्स में उतार सकते हैं। हम रखें आपका ख्याल।